हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर YouTuber Sadhana Soni happy with simple life. So guys, अभी मैं लंच तैयार करने जा रही थी तो मैंने सोचा चलो आप लोग के साथ शेयर किया जाए आज का लंच। सो बस लंच में मैं तैयार कर रही हूँ टिंडे की सब्ज़ी, जो मुझे बहुत पसंद है। जिस तरह मैं बनाती हूँ उस तरह तो मैं बहुत पसंद करती हूँ, एकदम मलाईदार। सो अभी आप देखिएगा मैं किस तरह बनाती हूँ। अगर आप इस तरह से नहीं बनाते तो ज़रूर tryकरना, बहुत अच्छी लगेगी आप लोगों को भी। और बहुत ही सिंपल है और ऐसा नहीं कुछ बहुत स्पेशल रेसिपी है, बहुत ही सिंपल है। सो ये देखिए मैंने ऑयल ऐड कर दिया था, मस्टर्ड ऑयल में मैंने हींग डाल दिया है। ओके, तो tryकरना एक बार जिस तरह से बना रही हूँ मैं, कोई बहुत ज़्यादा ख़ास रेसिपी नहीं है आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बस नॉर्मली जैसे सब्जी बनाते हैं, बट बट अपने अपने तरीके होते हैं बनाने के। सो मैं किस तरह बनाती हूँ आप देखिए, अच्छा लगे तो ट्राई कीजिएगा, ठीक है। और हाँ, ये देखिए यहाँ पे मैंने जीरा डाला, सबसे पहले हींग डाल दिया, फिर जीरा डाला, फिर हरी मिर्च डाली, उसके बाद कटे हुए प्याज डाल दिए। और आपको यहाँ पे मैं बता दूँ कि मैंने हरी मिर्च जो डाली है वो बहुत स्पाइसी है, क्योंकि आप लोगों को पता ही है सर्दी की जो भी हरी मिर्च अभी आ रही है वो बहुत ही स्पाइसी है। तो सब्ज़ी मेरी थोड़ी सी स्पाइसी बनेगी आज, और क्योंकि स्पाइसी तो हम लोग खाते हैं लेकिन बच्चों के मारे खाते नहीं हैं, सो इसके मारे अब क्या करते हैं ऊपर से हरी मिर्च लेनी पड़ती है। बट आज मैंने सब्ज़ी में डाली क्योंकि बच्चे नहीं खाएंगे, क्योंकि मैं बच्चों के लिए दाल बहुत है बच्चों के लिए, सो इसकी वजह से ये दाल देखिए दाल रेडी हो चुकी है। बस इसमें क्या है, दाल को हमें तड़का लगाना है। तो अभी हम तड़के की तैयारी करेंगे दाल की, बट पहले सब्ज़ी बना लें, उसके बाद फिर दाल को भी तड़के में लगाएंगे। सो अभी दाल को किनारे करते सब्ज़ी की तैयारी करते हैं। सो ये देखिए इसमें मैंने बेसिक मसाले डाल दिए हैं, हल्दी, लाल मिर्च, बस और कुछ भी नहीं डाला है। एकदम सिंपल बनाती हूँ लेकिन थोड़ी सी मसालेदार। तो ये देखिए अभी आपको एक बार फिर से मैं दाल शो करा रही हूँ। दाल हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है और इतनी गली दाल मैं पसंद करती हूँ, है ना, इतनी अच्छी लगती है। सो अगेन सब्ज़ी के पास आते हैं अपनी, और सब्ज़ी में मैंने टमाटर नहीं डाला है, ठीक है। तो बस केवल ये प्याज है और वही मिर्च जो मैंने आपके सामने डाली, बस वही है। और यहाँ पे अभी बेसिक मसाले पड़ चुके हैं और अभी मैं डाल रही हूँ नमक। तो नमक अपने स्वाद के अनुसार डालिए, मैंने अपने स्वाद के अनुसार डाला है।
और आपको कितनी मसालेदार लग रही है देखने से, बट ऐसा कुछ नहीं, कोई मसाले नहीं पड़े इसमें, केवल हल्दी और मिर्च पड़ी है। और बस मुझे टिंडे की सब्ज़ी ऐसे ही पसंद है, बहुत ज़्यादा ताम झाम करना तो वो फिर बहुत ज़्यादा ओवर हो जाता है। सो इसके लिए सिंपल सब्ज़ी है तो मैं इसको सिंपल तरीके से ही बनाती हूँ, बट इतने में ही बहुत अच्छी लगती है ये राइस के साथ। तो आज हम राइस के साथ ही लेंगे इसकी वजह से, और आप चपाती के साथ खाओ तो भी बहुत अच्छी लगती है। सो ये देखिए हमारा जो मसाला है कितनी अच्छी तरह से भुन रहा है। तो मसाले को खूब अच्छी तरह से भुनिए। और आजकल पता है क्या, मतलब मैं सब्ज़ी हो चाहे दाल हो तड़का कुछ भी हो, मैं सब कुछ अपना ब्रेकफास्ट लंच डिनर सब आयरन की कढ़ाई में ही बना रही हूँ। पता नहीं क्यों मुझे, मैं जब लोहे की कढ़ाई में खाना बना रही हूँ बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रही हूँ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है इसमें बनाते हुए। और जब तक मैं बोर नहीं हो जाऊँगी तब तक मैं इसी में बनाऊँगी। सो आप लोग को हर बार मेरी यही कढ़ाई दिखाई देगी, क्योंकि मैं, मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है इसमें खाना बनाते समय, और बहुत ही स्वादिष्ट भी बन रहा है, है ना। और ये देखिए इसमें सारे टिंडे हमने डाल दिए। अब सबको अच्छी तरह से मैं मिला रही हूँ ताकि जो हमारे टिंडे जो मैंने अभी भी डाले हैं इसमें अच्छे से एक एक में नमक चला जाए और एक एक में मसाले में ये पूरी एब्जॉर्ब हो जाए। इसकी वजह से मैंने अभी इसको अच्छे से चला रही हूँ, ठीक है। तो अभी आप लोग <laughs> रोज़ रोज़ आप लोग को यही कढ़ाई देखने को मिलेगी। जब मुझे लगेगा कि नहीं इस पर नहीं, अब बहुत हो गया, अब नहीं बनाना है मुझे इसमें, तो तब मैं हटाऊँगी। क्योंकि लास्ट ईयर भी मैंने ऐसे ही किया था, बहुत इसमें खाना बनाने के बाद जब मैं ऊब गई थी तब मैंने हटाया था। और अभी हम सब ये जो टिंडे की सब्ज़ी है इसको थोड़ा कवर करके बनाएंगे, है ना। सो इसकी वजह से देखिए इसमें भी ऑलरेडी पता आ, मैंने पानी नहीं डाला है, ये टिंडे में अपने आप से पानी मतलब कैसे रिलीज़ हो गया ये देखिए आप। और इसी पानी को सुखा देंगे। सो मैं इसको कवर करके बनाती हूँ, कवर करने से सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। आ, तो देखिए ये, हाँ ये देखिए कवर के ऊपर मैंने रखा है पानी, है ना। तो आप सोच रहे होंगे पानी क्यों रखा है, तो ये पानी मैंने इसलिए रखा है क्योंकि जब भी आप सब्ज़ी को कवर करके बनाएं तो उसकी जो भी प्लेट प्लेट लेते हैं ना आप, सो उसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए। तो क्या होता है इस तरह से सब्ज़ी हमारी नीचे से जलती नहीं है। ये देखिए गैस की फ्लेम भी मैंने पूरी फुल कर रखी है, ये देखिए फ्लेम पूरी फुल है, और लेकिन मैंने प्लेट के ऊपर पानी रखा हुआ है। हमारी सब्ज़ी को जलने से मतलब बहुत ही कम चांसेस होते हैं, और जब सब्ज़ी हमारी बिल्कुल नहीं नीचे से लगती। कोई कोई सब्ज़ी मतलब इस तरह ड्राई करके बनाओ ना, क्योंकि सब्ज़ी ऑलरेडी बहुत थोड़ी सी है तो कहीं जल ना जाए, इसकी वजह से मैंने प्लेट में पानी रखा है। तो इसी तरह से बनाया करिए, प्लेट में पानी रख लिया करिए जिससे सब्ज़ी जलती नहीं है। ओके, से यहाँ पे ये देखिए हमारी दाल में हमने तड़का लगा लिया है और दाल भी मस्त हो रही है एकदम मेरे को बहुत ज़्यादा पानी पानी दाल पसंद नहीं है और बहुत ज़्यादा डार्क दाल भी नहीं खाती, जैसे मीडियम है ना, मुझे इतना ही पसंद है। सो ये गर्मा गर्म दाल है, दाल रेडी हो चुकी है, सब्जी भी ऑलमोस्ट रेडी हो रही है। अब बस हमें करना है क्या है, सैलेड कट करना है और राइस चढ़ाना है। सो बस अभी क्या करूँगी मैं, फटाक से राइस मैंने चढ़ा लिया है, ये देखिए। तो ये कुकर में हमने राइस चढ़ा लिया है। अभी हम कट करेंगे अपना सैलेड और साइड में हमारी सब्जी चढ़ी हुई है जैसे कि आपने देखी। तो चलिए फिर एक बार फिर से सब्जी के सब्जी के पास आते हैं। ये देखिए, सो सब्जी हमारी पता है क्या है ना, इतनी तो मतलब पक चुकी है, ठीक है ना, ये पूरी कुक हो चुकी है, बट इसको हमको लेना है किसके साथ, राइस के साथ। तो इसको थोड़ा सा मैं और सुखाना चाहती हूँ। अगर मैं चपाती के साथ लेती तो इतनी बहुत थी, क्योंकि इतना इनफ है पकाना इसको, बट अभी राइस है हमारे पास में तो इसको थोड़ा सा और कुक करेंगे, ओके। और यहाँ पे पता है क्या है, ये जो सब्जी है ना, इसको आप इसी तरह से बनाइए तो आपको बहुत अच्छी लगेगी, है ना। सो मसालेदार एकदम इसी तरह से बनाइए। और मसाला वैसे कुछ पड़ा नहीं है, लेकिन ये बनती मेरे से इसी तरह से, जैसे लगता है मैंने कितने मसाले डाले हैं। सो अभी सब्जी रेडी। सो ओके गाइस, अभी ये देखिए हमारी लंच की थाली लग गई है। यहाँ पे ये देखिए सब्ज़ी कितनी लजीज लग रही है और स्वादिष्ट भी लग रही है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट, जितनी दिखने में लग रही है उतनी खाने में भी थी। सो ये सब्ज़ी है और यहाँ पे ये है हमारा सैलेड। तो ये देखिए सैलेड, इसमें मैंने ब्लैक सॉल्ट ऑलरेडी डाल दिया है तो अच्छा लगता है इस तरह से। और ये है दाल, इस पर स्पून लगा दिया है। और ये है पापड़, सो पापड़ अच्छा लगता है। और यहाँ पे ये है राइस। सो बस हमारा लंच पूरा रेडी हो चुका है और बच्चों को भी हमने लंच सर्व कर दिया है, वो एंजॉय कर रहे हैं। और यहाँ पे लंच की थाली है। सो गाइस, आज मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला आप लोग के साथ बैठ के बात करूँ, बहुत काम था आज। तो बस फटाफट से लंच बना लिया। मैंने कहा चलो छोटा सा ही व्लॉग सही, पर आप लोगों के लिए, मेरे व्यूज़ के लिए, मेरे यूट्यूब फैमिली के लिए कुछ तो आज भी जाना ही चाहिए। सो बस लंच रेडी कर लिया है। और ब्लॉग अच्छा लगा हो आज का तो ढेर सारे लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मैं मिलती हूँ आप लोग से नेक्स्ट ब्लॉग में अच्छे से प्यारे से ब्लॉग के साथ। Tata, bye bye, take care, अपना ख्याल रखना और नेक्स्ट ब्लॉग में मिलती हूँ। ओके।